दोस्तों अब हम आपको बताएंगी कि कब क्या कहां और कैसे करना है कुछ ऐसे टोटके कुछ ऐसे उपाई जो आपके जीवन की हर तरह की परिशानी का समाधान कर देंगे तो आईए जानते हैं आज के महाशक्तिशाली टोटके आज के हमारे वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर लड़की में प्यार की चाहत जगानी है तो क्या उपाय करना चाहिए दोस्तों अगर आपने महाशक्तिशाली तोटके चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें आज हम आपको बताने जा रहे हैं इलाइची के टोटके जिससे आप लड़की में प्यार की चाहत जगा सकते हैं इलाइची का उपयोग हम सभी लोग दोस्तों कहां कहां नहीं करते सबसे जादा इलाइची का उपयोग किचन में होता है तथा कई बार इसे मेडिसिन्स में भी इस्तिमाल किया जाता है इलाइची के बहुत सारे फाइदे हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत सादा लाबदायक होती है इन सब के अलावा इसके और भी कई सारे लाब हैं जिससे आपकी लाइफ और भी आसान बन जाएगी किसी लड़की में अगर प्यार की चाहत जगानी है तो ये टोटका सबसे महाशक्तिशाली है दोस्तों इससे आपको फाइदा भी होगा और भगवान श्रीकृष्ण के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेव का जाप करते हुए तीन इलाइची ले और इसे शरीर से लगा कर छुपा कर रखतें तीन दिन तक रोज पीस कर उस लड़की को खिला दें तीन दिन बाद आप इसका असर खुद देख पाएंगे लड़की में प्यार की चाहत जागने लग जाएगी और जिस लड़की को आप अपने बस में करना चाहते हैं वो आपके वश में हो जाएगी तो दोस्तों ये था हमारा टोट का लड़की में प्यार की चाहत जगाने के लिए इलाईची का उपाएंगे दोस्तों हमारे इस वीडियो की जानकारी का लाब जरूर उठाइए और हमें बताईए कि इस वीडियो की जानकारी से आपको कितना लाब हुआ आप अपनी राय व सुझाव हमारे वीडियो के कमेंट सेक्षन में लिख सकते हैं इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूलें देखते रहिए महाशक्तिशाली टोट के चैनल